आज की इस class में सबसे पहले हम लोग GK और current affairs के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस का revision करेंगे और लास्ट में आज के महत्वपूर्ण current affairs को देखेंगे। ओके, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की class को। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप, तो ये फुटबॉल की जो है महिला विश्व कप है अंडर 17 की, और इसका शुभंकर किसे बनाया गया है? तो इसका शुभंकर है आपकी ईभा, जो कि एक शेरनी है। चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड 2022 का शुभंकर किसे बनाया गया? तो शतरंज ओलंपियाड पहले आपका मास्को में होने वाला था, लेकिन अब इस अब ये हो रहा है आपके चेन्नई में, ठीक है ना। और इसका जो है शुभंकर बनाया गया है थम्बी को, ठीक। तो चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड का शुभंकर कौन है? थम्बी। अभी हाल ही में चौथे Khelo India youth games complete हुए हैं और इसका शुभंकर कौन था? तो इसके शुभंकर का नाम था धाकड़। ये आपका चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स हैं, जबकि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स जो आपके दूसरे क्रम के थे, इसका जो है शुभंकर किसे बनाया गया? तो यूनिवर्सिटी गेम्स के शुभंकर बनाया गया आपके वीरा को बनाया गया। ओके, अगला हमारा है बत्तीसवें टोक्यो ओलंपिक्स 2020 का शुभंकर कौन था? तो टोक्यो ओलंपिक्स 2020 जो अभी कंप्लीट हुए, ठीक है, उसका शुभंकर था आपका मिराई टोबा। जबकि आपका जो पैरालंपिक्स था सोलहवें आपके पैरालंपिक्स 2020, तो पैरालंपिक्स गेम्स के आपके शुभंकर का नाम था सोमेटी, ठीक है। तो ओलंपिक के गेम का नाम, ओलंपिक के शुभंकर का नाम था मिराई तोबा और पैरालंपिक्स का क्या था शुभंकर? तो ये था सोमेटी। बीजिंग विंटर ओलंपिक गेम्स जो अभी हाल ही में कंप्लीट हुए 2022 के, और इसके शुभंकर का क्या नाम था? तो इसके शुभंकर का नाम था बिंग ड्वेन ड्वेन। और आपका जो चौबीसवां डेफलिम्पिक्स 2022 हुआ कहाँ पे? ब्राज़ील में हुआ था, ठीक है। इसके शुभंकर का क्या नाम था? तो इसके शुभंकर का नाम था नीनो, ठीक। तो डेफलिम्पिक्स किसके लिए था? जो आपके गूंगे बहरे लोग होते हैं उनके लिए डेफलिम्पिक्स था। इसके शुभंकर का नाम क्या था? नीनो। अगले आपके कुछ और महत्वपूर्ण शुभंकर हैं। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने प्रभावी प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन पर जागरूकता के लिए एक शुभंकर का शुभारंभ किया, जिसका नाम क्या रखा गया? तो इस शुभंकर का नाम रखा गया प्रकृति, और ये किससे संबंधित है? प्रभावी प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन से पर जागरूकता फैलाने से संबंधित है। ये आपका कौन सा शुभंकर है? प्रकृति। ओके। पंजाब के मुख्य निर्वाचन अधिकारी कार्यालय ने मतदाता जागरूकता, भागीदारी और नैतिक मतदान को बढ़ावा देने के लिए एक चुनावी शुभंकर लॉन्च किया था, और इस चुनावी शुभंकर का क्या नाम था? तो ये था आपका सेरा। तो सेरा चुनावी शुभंकर किसने लॉन्च किया? तो पंजाब के मुख्य निर्वाचन अधिकारी कार्यालय के द्वारा लॉन्च किया गया था। ओके, अगला हमारा है, किस घोषणा पत्र के फलस्वरूप ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना की गई? तो जो आपका जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है ये किन किसका बैंक है? तो ये ब्रिक्स देशों का बैंक है, न्यू डेवलपमेंट बैंक, और इसकी स्थापना की गई थी फोर्ट लेजा घोषणा पत्र के द्वारा। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि न्यू डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है, किस शहर में, तो आप लोग कमेंट करके बताएंगे। ओके, हाल ही में न्यू डेवलपमेंट बैंक ने भारत में अपना क्षेत्रीय कार्यालय, तो भारत में जो है अपना एक क्षेत्रीय कार्यालय जो है ये स्थापित कर रहा है। कहाँ पे स्थापित करेगा? तो ये स्थापित करेगा गिफ्ट, गिफ्ट सिटी गांधीनगर गुजरात में, जो कि गिफ्ट का फुल फॉर्म क्या है? Gujarat international financial technology city, ठीक है। तो Gujarat international financial tech city ये गिफ्ट सिटी का फुल फॉर्म है। और न्यू डेवलपमेंट बैंक अपनी क्षेत्रीय इकाई गिफ्ट सिटी गुजरात में जो है स्थापित किया। और न्यू डेवलपमेंट बैंक ने भारत, भारत के गिफ्ट सिटी में स्थापित अपने क्षेत्रीय कार्यालय का महानिदेशक किसको नियुक्त किया? तो इसका जो है क्षेत्रीय कार्यालय स्थापित किया जा चुका है गिफ्ट सिटी में, और इसके महानिदेशक भी बनाए गए हैं कौन? डॉक्टर डीजे पांडियन को इसका महानिदेशक बनाया गया है।
Welcome to
Exam Sahpathi, हम लोग देख रहे हैं डेली घटना चक्र और samasamayiki सार की class को। इसमें हम लोग डेली Current Affairs और GK के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस का revision करते हैं। अगर आप यहाँ पे पहली बार आए हैं तो यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा Telegram पे भी Follow कर सकते हैं पीडीएफ के लिए, और Instagram और Facebook पर भी हमें आप Follow कर सकते हैं। ये class सभी के लिए इंपॉर्टेंट होगी क्योंकि Current Affairs और GK हर एक exam में आपसे पूछ ली जाती है। आइए कंटिन्यू करते हैं आज की class को। टाइम्स मैगजीन ने वर्ष 2022 में विश्व के सबसे सर्वश्रेष्ठ स्थानों की सूची में किन दो भारतीय स्थानों को शामिल किया है? तो भारत के अहमदाबाद और केरल राज्य को शामिल किया गया है, ठीक है, विश्व के सर्वश्रेष्ठ स्थानों की सूची में। इसके अलावा टाइम्स मैगजीन के द्वारा किस राज्य को इको टूरिज्म स्टेट के रूप में नामित किया गया? तो ये आपका जो केरल राज्य है जिसको विश्व के सर्वश्रेष्ठ स्थानों की सूची में शामिल किया गया है, इसको इको टूरिज्म स्टेट के रूप में भी शामिल किया गया है, ठीक है, टाइम्स मैगजीन के द्वारा। किस संगठन की मुद्रा को फाइव आर से संबोधित किया जाता है? तो जो आपकी ब्रिक्स देशों की मुद्रा है, तो इसमें जो है पाँच देश शामिल हैं। तो ब्रिक्स की, ब्रिक्स में जो है ब्राज़ील की जो मुद्रा है वो है रियाल, रूस की मुद्रा का नाम है रूबल, भारत की मुद्रा का नाम रुपया, और चीन की मुद्रा का नाम रेनमिनबी, और आपके साउथ अफ्रीका की मुद्रा का नाम है रैंड। तो सभी आपके आर आर से ही हैं, तो इसको जो है फाइव आर से डिनोट किया जाता है इसकी मुद्रा को। किसकी मुद्रा? ब्रिक्स देशों की मुद्रा को। हाल ही में भजन सोपोरी का निधन हो गया, ये कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो भजन सोपोरी जो है ये संतूर वाद्य यंत्र बजाते थे, ठीक है ना। जनरल बिपिन रावत का संबंध किस बटालियन से था? तो जनरल बिपिन रावत जो है उत्तराखंड राज्य से संबंधित थे और इनका संबंध आपके गोरखा बटालियन से था, ठीक है। ये भारत के प्रथम चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे और इनका जो है हेलीकॉप्टर दुर्घटना में क्या हो गया था, मृत्यु हो गई थी, ठीक है। और इस वर्ष 2022 का जो है पद्म विभूषण पुरस्कार भी किसे प्रदान किया गया था? तो ये जो है जनरल बिपिन रावत को दिया गया था, ठीक है। इसके अलावा तीन और लोगों को भी दिया गया था। संयुक्त अरब अमीरात में कामगारों को कौशल विकास करने के लिए अनुराग ठाकुर के द्वारा कौन सी योजना प्रारंभ की गई? तो यानी कि यूएई में जो आपके काम करने वाले श्रमिक हैं, ठीक है, उनका कौशल विकास करने के लिए, यानी कि वहाँ के जो उद्योग हैं उनके हिसाब से कौशल विकास करने के लिए अनुराग ठाकुर ने जो है तेजस योजना जो है प्रारंभ की थी। ये 21 दिनों का आपका प्रशिक्षण कार्यक्रम था।
किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा मिशन कुशल कर्मी का प्रारंभ किया गया? तो अभी हाल ही में जो है मिशन कुशल कर्मी प्रारंभ किया गया नई दिल्ली सरकार के द्वारा, ठीक है ना। केंद्रीय कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल ने कहाँ पर सत्रहवें राष्ट्रीय फैशन प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि national institute of fashion technology का जो है उद्घाटन किया? तो ये भारत का सत्रहवां एन I F T यानी कि national institute of fashion technology है और पंचकुला हरियाणा का पहला। तो अभी जो है हाल ही में जो स्थापित किया गया है ये पंचकुला हरियाणा में स्थापित किया गया national institute of fashion technology यानी कि एन I F T. Okay. प्रधानमंत्री राष्ट्रीय प्रशिक्षु मेला किस मंत्रालय के द्वारा प्रारंभ किया गया? तो अभी हाल ही में जो है प्रधानमंत्री राष्ट्रीय प्रशिक्षु मेले का प्रारंभ किया गया, कौशल विकास से संबंधित है ये, और ये किया गया कौशल और उद्यमिता विकास मंत्रालय के द्वारा। खादी और ग्रामोद्योग आयोग किस मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है? तो जो आपका खादी और ग्रामोद्योग आयोग है के वी आई सी, ठीक है ना, ये काम करता है आपका सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के द्वारा, जिसको आप क्या बोलते हो एम एस एम ई। अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि रैंप योजना का संबंध किस मंत्रालय से है, तो ये आप कमेंट करके बता सकते हैं कि रैंप योजना का संबंध किस मंत्रालय से है और इसके लिए कितना धन आवंटित किया गया है। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के गति शक्ति संचार पोर्टल को किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो गति शक्ति संचार पोर्टल अभी हाल ही में लॉन्च किया गया किसके द्वारा? तो ये लॉन्च किया गया है अश्विनी वैष्णव के द्वारा। इसके अलावा कुछ महत्वपूर्ण पोर्टल्स हैं, जैसे कि आपका टेम्पल 360 पोर्टल, ये किससे संबंधित है? तो ये संस्कृति मंत्रालय ने लॉन्च किया है और मंदिरों में जो अनुष्ठान होते हैं उनको देखने के लिए टेम्पल 360 पोर्टल प्रारंभ किया गया। सेहत पहल का संबंध किससे है? तो रक्षा मंत्रालय से है। तो रक्षा मंत्रालय ने सेहत पहल का प्रारंभ किया और इसके अंतर्गत जो आपके सैनिक हैं उनके परिवारों को टेली जो है मेडिसिन सुविधाएँ उपलब्ध कराई जाएंगी सेहत पहल के तहत। फास्टर और सुपेश पोर्टल का संबंध किससे है? तो फास्टर और सुपेश पोर्टल का संबंध आपके सर्वोच्च न्यायालय से है, ठीक है ना। सुप्रीम कोर्ट के ये दो ये दो आपके पोर्टल हैं, फास्टर और सुपेश पोर्टल। ओके। सुगम्य भारत पोर्टल का संबंध किससे है? तो सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय से संबंधित है आपका कौन सा पोर्टल? तो ये है आपका सुगम्य भारत पोर्टल, ठीक। ई डार पोर्टल क्या है? तो डी ए आर का फुल फॉर्म है डिटेल्ड एक्सीडेंट रिपोर्ट, ठीक है। डी ए आर का full form detailed accident report, और ये किससे संबंधित होगा? तो सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय से संबंधित है आपका ई डी ए आर पोर्टल। अभी हाल ही में लॉन्च किया गया, इसको जरूर याद रखिएगा। इंडिया एलुमनी पोर्टल क्या था? तो इंडिया एलुमनी पोर्टल भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के द्वारा लॉन्च किया गया। तो भारत में जो विदेशी जो है बच्चे पढ़ चुके हैं, ठीक है ना, उनसे सांस्कृतिक संबंध स्थापित करने के लिए भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद ने इंडिया एलुमनी पोर्टल जो है प्रारंभ किया है। प्रसारण सेवा पोर्टल, प्रसारण से संबंधित सभी जो है आपके जिन जानकारियों को एक सिंगल विंडो उपलब्ध सिंगल विंडो उपलब्ध कराया गया है किसके द्वारा? तो सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा। और इस पोर्टल का क्या नाम रखा गया है? तो इसका नाम रखा गया है प्रसारण सेवा पोर्टल। अमानत पोर्टल का संबंध किससे है? तो रेलवे सुरक्षा बल से है, यानी कि जो अभी आपके सामान खो गया है अगर किसी का, तो उसको इस पोर्टल पे उपलब्ध कराया जाएगा। कौन सा पोर्टल है? अमानत पोर्टल, ठीक है ना।
अगला हमारा है उत्सव पोर्टल। उत्सव पोर्टल इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आज़ादी के अमृत महोत्सव के लिए है, यानी कि आज़ादी के अमृत महोत्सव से संबंधित जितनी भी कार्यक्रम हो रहे हैं, यानी कि पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस से संबंधित आपके जितने भी कार्यक्रम हो रहे हैं वो कहाँ पे आप देखे जा सकते हैं, सभी के सभी आपके उत्सव पोर्टल पे देखे जा सकते हैं। और इसको पर्यटन एवं संस्कृति मंत्रालय ने क्या किया है, विकसित किया है। ओके, स्वराज बिल्टी पोर्टल किसके लिए है? तो विकलांगों को कौशल विकास और उनको नौकरी खोजने में मदद करने के लिए आईआईटी हैदराबाद ने कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? स्वराज बिलिटी पोर्टल। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कोप 26 का आयोजन कहाँ पे किया गया था? तो कोप 26 का आयोजन किया गया ग्लासगो स्कॉटलैंड में। ठीक, पिछले वर्ष किया गया था कोप 26 का आयोजन। कोप 27 का आयोजन इस वर्ष कहाँ पे किया जाएगा? कोप 27 आपका 2022 में आयोजित होगा। ये कहाँ पे होगा? तो ये होगा आपके मिस्र देश में, इजिप्ट का नाम आपने सुना होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका का, क्या होगा, कोप 27 का आयोजन किया जाएगा। शिकागो शहर किस झील के किनारे स्थित है? तो शिकागो जो है आपके मिशिगन झील के किनारे स्थित है, ठीक है ना। तो मिशिगन झील के किनारे आपका कौन सा शहर स्थित है? तो ये आपका शिकागो शहर स्थित है। सार्वजनिक परिवहन प्रणाली में रोपवे का उपयोग करने वाला पहला भारतीय शहर कौन सा है? अब जो है आपका बनारस शहर जो है यहाँ पे रोपवे का उपयोग किया जाएगा, यानी कि रज्जू मार्ग से जो है यात्रा की जाएगी सार्वजनिक परिवहन में, और ये जो है आपका वाराणसी भारत का पहला शहर बन गया है। गंगा एक्सप्रेस वे का निर्माण कहाँ से कहाँ तक किया जाएगा? तो गंगा एक्सप्रेस वे का निर्माण जो है ये मेरठ से प्रयागराज तक किया गया और इसकी जो है कुल लंबाई कितनी है? तो पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर, ठीक है। और गंगा एक्सप्रेस वे का शुभारंभ कहाँ से किया गया था? तो शाहजहांपुर से जो है इसका उद्घाटन किया गया था, ठीक है ना, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। जिरकान और सरमत मिसाइल का सफल परीक्षण किसके द्वारा किया गया? तो जिरकान और सरमत मिसाइल क्या है आपकी हाइपरसोनिक मिसाइल है, ठीक है, हाइपरसोनिक मिसाइल है और ये रूस के द्वारा विकसित की गई हैं। हाइपरसोनिक मिसाइल क्या होती हैं? जिनकी स्पीड पाँच मैक से जो है अधिक होती है वो आपकी हाइपरसोनिक मिसाइल होती हैं। एक से पाँच मैक के बीच में जिनकी स्पीड होती है वो आपकी सुपरसोनिक मिसाइल होती हैं और एक मैक से कम जिसकी स्पीड होती है वो क्या होती हैं? वो आपकी सबसोनिक मिसाइल होती हैं। ओके, अगला हमारा है जेम्स वेब टेलीस्कोप किसके द्वारा स्थापित किया गया? तो अभी हाल ही में आपको Current Affairs में पढ़ाया गया था कि जेम्स वेब टेलीस्कोप ने अंतरिक्ष का जो है सबसे रंगीन फोटो जो है अभी हाल ही में सबसे अधिक रिजोल्यूशन का फोटो खींचा है, ठीक है ना। तो जेम्स वेब टेलीस्कोप जो है ये नासा, यूरोपियन स्पेस एजेंसी और कनाडा के द्वारा विकसित किया गया है, ठीक। ब्रेग्जिट किस संधि के तहत हुआ? तो ब्रेग्जिट का मतलब क्या है? तो ब्रेग्जिट यानी कि जो आपका यूरोपियन यूनियन है, ठीक है ना, इसमें पहले आपका ब्रिटेन देश भी शामिल था, ठीक है, और ब्रिटेन ने इसके बाहर निकलने के लिए एक समझौता किया जिसको का, क्या कहा गया? ब्रेग्जिट समझौता कहा गया। और ये जो है किस संधि के तहत हुआ? तो ये हुआ था लिस्बन संधि के तहत, यानी कि ब्रेग्जिट से जो है ब्रिटेन दो वर्षों में क्या होगा, अलग होगा। ओके, नेक्स्ट हमारा है ईरान की नई मुद्रा का क्या नाम है? तो ईरान की जो नई मुद्रा है इसका नाम है तोमान, ठीक है, तोमान या फिर टोमान, इसको कुछ भी कह सकते हो, ठीक। अगला हमारा है विश्व युवा कौशल दिवस। तो विश्व युवा कौशल दिवस प्रत्येक वर्ष 15 जुलाई को मनाया जाता है। विश्व उपभोक्ता दिवस अगर आपसे पूछ लिया जाए, ये इंपॉर्टेंट है, आप जरूर याद रखेंगे, उपभोक्ता दिवस 15 मार्च को, लेकिन अगर राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस पूछ लिया जाए तो राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस आपका होता है 24 दिसंबर को। ओके, तो आइए अब देखते हैं आज के महत्वपूर्ण Current Affairs, यानी कि 16 जुलाई 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs को। उपभोक्ता अधिकारों के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए कौन सा शुभंकर लॉन्च किया गया है? तो उपभोक्ता अधिकारों के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए आपका जागृति नाम का एक जो है शुभंकर लॉन्च किया गया, और ये किस अभियान का हिस्सा है? तो जागो ग्राहक जागो अभियान का हिस्सा है। कौन सा? जागृति शुभंकर, ठीक है ना, तो ये आप याद रखेंगे। अगला है हमारा राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क, तो ये आपका जारी किया गया, तो ये आपके इंपॉर्टेंट रैंकिंग होती है, ठीक है ना, भारत के अंदर अंदर ही जारी की जाती है भारत के संस्थानों के लिए। तो इसमें जो है समग्र श्रेणी यानी कि ओवरऑल श्रेणी में कौन सा जो है पहले नंबर पे रहा? तो समग्र श्रेणी में पहले नंबर पे आपका रहा आईआईटी मद्रास, जबकि दूसरे नंबर पे कौन सा रहा था? तो ये रहा था आपका आईआईएससी बेंगलुरु, ठीक है ना, तो आईआईएससी बेंगलुरु दूसरे नंबर पे रहा था, सेकंड नंबर पे। तो पहले नंबर पे ओवरऑल श्रेणी में आईआईटी मद्रास। शीर्ष कॉलेज यानी कि पहले नंबर पे कॉलेजों की कॉलेजों में से पहले नंबर पे कौन रहा? तो ये रहा आपका मिरांडा हाउस दिल्ली, ठीक है, जो आपके कॉलेज हैं उनमें पहले नंबर पे आपका मिरांडा हाउस दिल्ली। शीर्ष प्रबंधन संस्थान की बात अगर की जाए तो आईआईएम अहमदाबाद जो है ये आपका शीर्ष मैनेजमेंट कॉलेज था। शीर्ष इंजीनियरिंग कॉलेज की बात की जाए तो आईआईटी मद्रास जो कि आपका समग्र श्रेणी में भी पहले नंबर पे था, ये आपका शीर्ष इंजीनियरिंग कॉलेज में भी पहले नंबर पे है आईआईटी मद्रास। शीर्ष विश्वविद्यालय यानी कि यूनिवर्सिटी की बात अगर की जाए तो शीर्ष विश्वविद्यालय भी कौन था आपका? आईआईएससी बेंगलुरु, ठीक है ना, Indian Institute of Science Bengaluru. और शीर्ष शोध संस्थान यानी कि जहाँ पे आप रिसर्च कर सकते हैं, ठीक, तो शीर्ष आपका रिसर्च संस्थान कौन सा था? तो ये आपका आईआईएससी बेंगलुरु यही था, ठीक है। मेडिकल की बात की जाए, शीर्ष मेडिकल कॉलेज कौन सा था? तो वो था आपका एम्स दिल्ली, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान दिल्ली, ठीक है। और शीर्ष फार्मेसी कॉलेज की बात की जाए तो ये था आपका जामिया हमदर्द कॉलेज, कहाँ पे? दिल्ली में है। ओके, नेक्स्ट हमारा है खादी और ग्रामोद्योग आयोग के द्वारा खादी के डिज़ाइन को सिलेक्ट करने के लिए कौन सा पोर्टल विकसित किया गया? तो खादी के डिज़ाइन को सिलेक्ट करने के लिए खादी और ग्रामोद्योग आयोग यानी कि केवीआईसी ने जो है ये आपका नॉलेज पोर्टल प्रारंभ किया है, ठीक है ना। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भारत का पहला खादी उत्कृष्टता केंद्र कहाँ पे स्थापित किया गया, भारत का पहला खादी उत्कृष्टता केंद्र कहाँ पे स्थापित किया गया, तो ये आपको कमेंट करके बताना है।
नेक्स्ट हमारा है टाइम्स आउट 2022 इंडेक्स के अनुसार कौन सा शहर दुनिया का सर्वश्रेष्ठ शहर है? तो ये टाइम्स आउट इंडेक्स है, ठीक। तो अलग अलग इंडेक्स आती है शहरों के लिए भी। तो टाइम्स आउट 2022 इंडेक्स के अनुसार दुनिया का सर्वश्रेष्ठ शहर है एडिनबर्ग, जो कि कहाँ का है? स्कॉटलैंड का है, ठीक है। और भारत का कौन सा शहर इसमें श्रेष्ठ पे आएगा? तो ये आपका मुंबई है, जो कि पूरे विश्व में किस नंबर पे है? तो पूरे विश्व में चौदहवें स्थान पे है, ठीक है। अगला हमारा है केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्री ने किसकी अध्यक्षता में आयोजित ब्रिक्स श्रम और रोजगार मंत्रियों की बैठक में भाग लिया? तो ब्रिक्स की कोई भी बैठक होगी तो इसको आपको बताया गया कि ब्रिक्स की कोई भी बैठक अगर आपके 2022 में हो रही है तो उसकी अध्यक्षता चीन ही करेगा, ठीक है। इस वर्ष जो है ब्रिक्स देशों की अध्यक्षता कौन कर रहा है? तो वो चीन कर रहा है। तो 2022 में कौन कर रहा है? ये आपका चीन कर रहा है। 2021 में किसने किया था? तो ये आपके इंडिया ने किया था। अब 2023 में जितनी भी बैठकें होंगी उनकी अध्यक्षता कौन करेगा? तो वो आपका साउथ अफ्रीका यानी कि दक्षिण अफ्रीका करेगा। ओके, अगला हमारा है हाल ही में पद्मश्री अवध कौशल का निधन हो गया। तो ये आपके पद्मश्री पुरस्कार के विजेता थे जिनका नाम था अवध कौशल, और ये किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो ये एक सामाजिक कार्यकर्ता थे और इनका जो है हाल ही में क्या हो गया? निधन हो गया। ये पद्मश्री पुरस्कार के प्राप्तकर्ता भी थे अवध कौशल। अगला हमारा है 16 जुलाई 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे, और ये जो बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे है इसकी लंबाई है दो सौ छियानवे किलोमीटर, जो कि कहाँ से कहाँ तक? चित्ता चित्रकूट से इटावा तक है, और इसका जो है उद्घाटन करेंगे तो इसका उद्घाटन जालौन उत्तर प्रदेश से किया जा रहा है, ठीक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कौन सा एक्सप्रेसवे है? बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे दो सौ छियानवे किलोमीटर। यूरो की मुद्रा में के रूप में यूरो को यूरो को जो है मुद्रा के रूप में अपनाने वाला बीसवां देश कौन सा बन गया है? तो यूरो जो है ये आपकी यूरोपियन यूनियन की करेंसी है, ठीक है ना। और इसको मुद्रा के रूप में अपनाने वाला बीसवां देश बन गया आपका क्रोएशिया, जो कि 1 जनवरी 2023 से इसकी मुद्रा क्या हो जाएगी? तो वो हो जाएगी आपकी यूरो। और इसकी पहले की मुद्रा का क्या नाम था? तो इसकी पहले की मुद्रा का नाम था कुनास, ठीक है। तो कुनास इसकी पूर्व मुद्रा का नाम था। अब जो है क्रोएशिया यूरो जो है मुद्रा को अपना लेगा 1 जनवरी 2023 से। ग्रामीण महिला उद्यमियों की मदद के लिए नैसकॉम ने डिजीवाड़ी कॉल सेंटर के लिए किसके साथ समझौता किया? तो ग्रामीण महिला उद्यमियों की मदद करने के लिए ये आपका नैसकॉम ने जो है स्टार्ट किया है कौन? डिजीवाड़ी कॉल सेंटर। और इसके जो है लिए इसने किसके साथ समझौता समझौता किया है? तो गूगल के साथ समझौता किया है किसने? आपके नैसकॉम ने, ठीक है। तो ये हमारे महत्वपूर्ण current affairs और GK के revision थे। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे लगे होंगे, तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे जो किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो। वीडियो अगर आप यहाँ तक देख रहे हो तो वीडियो को आप लाइक कर चुके होंगे। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।